अब एक और बसाता है अपने स्वैम्पार्ट घर में ऐसी ही एक बहुत अच्छी आउशग है उसका नाम है जीरा जैसे हलद है वैसे ही एक है जीरा जीरा बहुत अच्छी आउशग है पित्त के जितने भी लोग हैं आपके शुरीम में ये सब जीरे से चीक हो जाते है पित्त के रोग आप सब समस्ते हैं पेट में जैस बनना पेट में जलन होना खटी-खटी डखार आना भोजन का पचल नहीं होना इंडाइजेशन होना वॉमिटिंग होना बार-बार पुल्टी होना वॉमिटिंग संसेशन होना नौसिया होना ये सब पित्त के रोगों इन पित्त के रोगों की सबसे अच्छी आउशद है उसका नाम है जीरा प्रे जीरे को ले लीजे आधा चम्मच और आधा का पानी ले लीजे उसमें मिला दीजे पानी को खूब गरम कर लीजे पानी को फिर खंडा कर लीजे खंडा करके इस पानी को चाय की तरह से पी लुजे और जो जीरा उसमें है उसको चबाके खा ले जे तो नियमित रूप से अगर सुबह सुबह आपने लेना शुरू किया तो ये जीरा फित्ट के सभी रोपों को आपके शरीर से बिल्कुल जूर ज़रे गैस बनना बंद हो जाएगी, खट्वी दकारे आना बंद हो जाएगी बोजन की जो अपच है वो ठीफ हो जाएगी वमिटिम संसेशन बिल्कुल ठीफ हो जाएगा इंडाइजेशन बिल्कुल ठीक हो जाएगा ये सब बीमारी पित्ट से संबंदु जितनी भी है जितको भी कहते हैं न पित्ट बिगड़ गया है पित्ट बिगड़ गया उन सब को बोलिया जीरा खाए ऐसी डिटी वो इस तित्ट बिगड़ा ऐसी डिटी तित्ट यही खारा भी है तो जीरा बहुत अच्छी ओशन अभी आगे चलता जीरा आदा चमच हाँ तीन चार महिने ते जादा कोई भी ओशन लेने की ज़रुदत नहीं पड़ती ऐसा पाउडर खाय तो ही चलेगा चलेगा हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूलें